नीरज पांडे जो कि स्पेशल ऑफ स्पेशल छब्बीस वेडनेसडे के डायरेक्टर हैं, वो एक रोमांटिक ड्रामा और क्राइम ड्रामा लेकर के आ गए हैं। उसमें अजय देवगन, तब्बू नज़र आती हैं जो कि लीड रोल में नजर आएंगे, जिनकी लव स्टोरी पे ये पूरी कहानी बेस्ड है। और इसमें हमें तब्बू के पति के रूप में जिमी शेरगिल भी नज़र आते हैं, जिनका नाम अभिजीत बताया जा रहा है। उसके बाद हमें शांतनु महेश्वरी जो पास्ट अजय देवगन का रोल करते हुए नजर आएंगे, मतलब जो पास्ट में बचपन का अजय देवगन और बचपन की जो तब्बू है, मतलब तब्बू के बचपन का रोल साई मांजरेकर करती हुई नजर आएंगी। ये एक लव स्टोरी क्राइम ड्रामा इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि इसमें दिखाया ही गया है कि पूरा मतलब प्रॉपर जो सेटअप किया गया है इसको, वो ये है कि ये जेल से निकलने के बाद अपने पुराने बिछड़े प्यार से मिलने जाता है। ये ट्रेलर भाई मुझे एक टाइम को तो पुराने टाइम का जो स्टार प्लस का जो सीरीज आता था ना वैसा लगा, बट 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 इसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे और क्यों Neeraj Pandey as a director पे मुझे बहुत काबिलियत है उस पर भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट अपना एक छोड़ देना जो मन हो, वो एंगेजमेंट बढ़ाता है। तो पहले बात करते हैं क्यों ये मूवी स्पेशल है। वो है नीरज पांडे की वजह से। नीरज पांडे ने बहुत ही बेहतरीन खा, खास करके जो सिंपल एक्शन ड्रामा मूवीज होती है ना, वो बहुत ही बेहतरीन आ, मतलब मूवीज दिए हैं उन्होंने। वो एज अ डायरेक्टर बहुत ही एकदम जेम ढूंढ करके लाते हैं। तुम चाहे वेडनेसडे की बात करो, तुम चाहे स्पेशल छब्बीस की बात करो, तुम चाहे M S Dhoni the untold story की बात करो, या तुम वेब सीरीज में स्पेशल ऑप्स की बात करो, नीरज पांडे ने हर बार डिलीवर किया है। नीरज पांडे ने हर बार ये बताया है कि क्यों वो बहुत ही मतलब बॉलीवुड के one of the most underrated directors की बात अगर होगी ना तो नीरज पांडे की बात चलती है। सेकेंड थिंग, अजय और तब्बू की जोड़ी। अजय देवगन और तब्बू मतलब बचपन से एक दूसरे को जानते हैं, बहुत पहले से, कॉलेज के टाइम से एक दूसरे के दोस्त हैं। रियल लाइफ मतलब ऐसा मूवी का बात नहीं कर रहा मैं, एक्चुअल रियलिटी में बचपन में स्कूल टाइम से ये दोस्त हैं। तो जो केमिस्ट्री है ना एक दूसरे की, वो समझते हैं वो लोग, वो अंडरस्टैंडिंग इनमें उतने बेहतरीन रूप से डेवलप होती है। वो मतलब भोला जो मूवी आया था उसमें भी हमने देखा था, वो मूवी भले ही उतनी इम्पैक्ट नहीं दे पाई थी, बट वो केमिस्ट्री हम वाइब फील कर पाते हैं। वो दे दे प्यार दे में भी नजर आया था। तो ये चीजें होती है ना, जो एक कनेक्शन होता है दो स्टार्स का, जो तुम एक्नॉलेज करते हो, वो बहुत तगड़े तरीके से दिखाया जाता है। मतलब तब्बू अपने आप एक महारथी एक्ट्रेस है, मतलब अभी के टाइम पे one of the best actress in India. But वही चीज़ है कि मतलब वो कंपटीशन देती है बड़े बड़े एक्टर्स को। अजय देवगन और जिमी शेरगिल भी कोई छोटे एक्टर्स नहीं है। I mean Jimmy Shergill is one of the best. मतलब तुम देखो उठा करके उसकी एक्टिंग स्किल्स देखो, बहुत ही बेहतरीन। अजय देवगन भी बहुत ही बेहतरीन एक्टर है। तो ये एक्टर्स का जो जमावड़ा होता है जब इतने बेहतरीन तरीके से एक्टर्स को लेके आया जाता है तो वो जान डाल देता है, मतलब एक एक मतलब बात फूक देती है। और एक और चीज़ मुझे इसमें लगी कि मतलब इन्होंने अजय देवगन के बचपन के रोल को डी एजिंग नहीं किया, जो कि आजकल मतलब बहुत माना जाता है कि बहुत किया जाता है। जो ये पहले के होता है कि मतलब उसमें बेस्ट ज़्यादा बजट खर्च होते हैं, बट इस चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से डाल दिया, दिखा दिया जाता है कि कोई और एक्टर प्ले करता है, जिससे ऑडियंस के माइंड में वो एकदम इचीनेस नहीं आती है कि यार ये अजीब सा लग रहा है ऐसा कुछ। तुमने एक सेटलमेंट डाल दी तो ऑडियंस के माइंड में कि भाई इसके बचपन का रोल कोई और एक्टर कर रहा है और ये इसके बचपन का रोल है ऐसा, तो वो एक क्लियरिटी मिल जाती है। और शांतनु महेश्वरी ने जितने ट्रेलर में देखा है मैंने, बॉडी लैंग्वेज पकड़ी है, मतलब अजय देवगन जो सिंप्लिसिटी से चलते हैं, ऐसा कैजुअली चलते हैं, वो पकड़ा है। तो ये देखने में मज़ा आएगा। मुझे टीवी सीरियल वाइब इसलिए आया था क्योंकि जब वो मिलने आती है, एकदम इसके पति से मिलते हैं, वो मिहिर और वो तुलसी वाला सिनेरियो अगर लोगों को याद होगा, बहुत पुरानी सीरियल्स हैं ये तो, तो उसमें मतलब वैसा ही चीज़ें होती थी। इसमें बैक स्टोरी जो है ये ये एक अहम किरदार निभाती है, मतलब कुछ कहानी बताया नहीं गया है, बस एक टुकड़ों टुकड़ों में एकदम ट्रेलर बस नाम का डाल दिया गया है। मुझे लगता है कि स्टार कास्ट को अनाउंस करने के लिए, लेकिन ये चीज़ नीरज पांडे की मैं मानता हूँ कि भाई वो कुछ रिवील नहीं करता अपने कहानी से, कभी नहीं रिवील करता, वो कहानी में कुछ आइडिया ही नहीं देता, वो बस एक बेसलाइन दे देता है कि भाई इसमें ये ये चीज़ें होने वाली है, क्यों होगी, कैसे होगी, किस वजह से होगी, दूसरी शादी क्यों कर ली। और ये बात तो तुमको माननी पड़ेगी भाई कि तुम्हारा प्यार कितना सच्चा हो, कितना कुछ हो, लड़का कुंवारा मर जाएगा, लड़की दूसरी शादी कर लेती है। मतलब ये तो है, ये तो दिख, देखो दिखाया जा रहा है, बट वही है कि अब देखते हैं कि क्या होता है, क्या मजबूरियां रही होंगी कि भाई तबू ने दूसरी शादी कर ली। और बस ये ये मतलब मड़ियल सी चीज़ ना हो कि जिमी शेरगिल विलन निकल जाए, मतलब फिर वो प्रिडिक्टेड बात हो जाएगी कि वही जो एक मतलब इमेजिन करके चलते हो तुम लोग कि भाई गर्ल, एक्स गर्लफ्रेंड की आप पति या बॉयफ्रेंड ही विलन होगा, तो वो थोड़ा सा लीचरपंथी लग जाता है, खास करके अब जब इतनी मूवीज़ में हमने देख लिया है। तो एक प्रॉपर अगर विलन सेटअप हो कुछ ऐसा तगड़ा वाला तो मज़ा आएगा। तो यही था auron mein kahan dum tha कि ट्रेलर का रिव्यू। मुझे ट्रेलर ठीक ठाक लगी है, मतलब कुछ ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस थी भी नहीं, बट ठीक है, मतलब देखने लायक होगी ये मूवी, ये तो बता सकता हूँ मैं। तो thanks for watching this video. Video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तुम्हें अगर कुछ चाहिए वेब सीरीज़ वगैरह तो मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thanks for watching this video. Video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लें। मिलते हैं किसी और मज़ेदार वीडियो में किसी और मज़ेदार अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।